अस्सलाम viewers, welcome to the Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे PSY 403 Social Psychology के लेसन 23 को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। Attitude change, behaviour changing attitude. हमारा एटीट्यूड हमारे बिहेवियर की वजह से तब्दील होता है। इसके अंदर सिंपल की बात करें। अच्छा व्यूअर्स, आप लोगों को एक बात बता दूं कि ये जितना भी लेसन है ना, काफ़ी ज़्यादा इसके अंदर एक्सप्लेनेशंस दी गई हैं और काफ़ी थ्योरी काफ़ी ज़्यादा है। तो लेसन सिंपल सा है बिल्कुल, लेकिन इसको बहुत पेचीदा बनाया गया है। मैं सिंपल अल्फाज में बिल्कुल Short सा लेसन, मेन कंसेप्ट जो है ना, असल जो चीज़ें याद करने वाली हैं बीच में, वो मैं आप लोगों के सामने एक्सप्लेन कर दूंगा। बाकी चीज़ें अगर कोई मैं चीज़ स्किप करता हूँ तो वो चीज़ लेस इंपॉर्टेंट है, उसको याद करने की या उसमें अपना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी आप लोग अगर पढ़ना चाहते हैं, रीडिंग करना चाहते हैं तो लेसन की हैंड आउट्स की रीडिंग कर सकते हैं। Cognitive dissonance theory. Dissonance means conflict between thinking and actions, यानी कि सोचने और काम करने के अमल में फ़र्क। हर काम करने के लिए हमें मोटिवेशन की ज़रूरत होती है। आमतौर पर हम एक नामुनासिब बिहेवियर को अडॉप्ट करते हैं और बहुत सा टाइम इसे सही साबित करने में गुजार देते हैं। ये थी कॉग्निटिव डिसोनेंस थ्योरी। फेस्टिंजर की स्टडी को देखते हैं। इन्होंने लोगों को एक बोरिंग टास्क करने को कहा और बाद में इन्हें इस टास्क के मुतालिक पॉजिटिव रिवार्ड देने को, रिमार्क्स देने को कहा। मतलब एक डल काम था, बोरिंग काम था, बहुत ही जो लोग आमतौर पर लोग नहीं करना चाहते, लोगों से कहा गया ये काम करें और कहा गया कि आपने इसके बारे में पॉजिटिव रिमार्क्स देने हैं। कुछ को पेमेंट नहीं दी गई टास्क की, कुछ को एक डॉलर दिया गया और कुछ को ट्वेंटी डॉलर दिए गए। जिन लोगों को पेमेंट नहीं दी गई थी उन्होंने तो, क्योंकि देखें ये ग्राफ आपके सामने ना, उन्होंने तो उसके बारे में जस्ट रिमार्क्स दे दिए ना, ऐसे ही मतलब कि ना चाहते हुए उन्होंने उसके बारे में रिमार्क्स दे दिए। कुछ ने उनके बारे में पॉजिटिव रिमार्क्स नहीं दिए, मतलब ये यहाँ पे ये चीज़ बयान करें। लेकिन जिनको वन डॉलर दिया गया तो वन डॉलर जो था कोई एज ख़ास सोर्स नहीं था। अगर कहा जाए कि मतलब कोई खूब बेनिफिशियल अमाउंट नहीं थी, लेकिन उन्होंने इस टास्क को, उनका चले वन डॉलर भी मिल रहा है, खैर है, टास्क बोरिंग है, लेकिन एज ए इंजॉयमेंट टास्क को लिया और उन्होंने काफ़ी पॉजिटिव रिमार्क्स दिए उस चीज़ के बारे में। लेकिन जिनको ट्वेंटी डॉलर दिए गए उन्होंने इस उन्होंने सिर्फ पैसों को देखा, उन्होंने टास्क को नहीं देखा क्या कर रहे हैं। उन्होंने ना चाहते हुए भी, मतलब ये कि उन्होंने इस चीज़ से कोई ताल्लुक नहीं रखा कि टास्क उन्होंने क्या किया है। उन्होंने जस्ट टास्क के रिलेटेड पॉजिटिव रिमार्क्स दिए अपने जहन में ये रखते हुए कि टास्क बोरिंग था लेकिन मुझे इसके पैसे मिल रहे हैं, मैं इसलिए इसके पॉजिटिव रिमार्क्स दूंगा। आप लोगों को मेरी बात समझ लगी? जिन लोगों को वन डॉलर दिया गया उन्होंने बहुत अच्छे रिमार्क्स दिए। इसकी वजह क्या थी कि उन्होंने वन डॉलर का तो उन्हें ऐसा कोई फ़ायदा नहीं था, लेकिन उन्होंने उस टास्क को फ़न के तौर पर लिया, इसलिए उसके टास्क के रिलेटेड पॉजिटिव रिमार्क्स दिए। लेकिन जिनको ट्वेंटी डॉलर दिए गए थे उन्होंने टास्क की अहमियत को नहीं देखा, उन्होंने टास्क को नहीं देखा, उन्होंने जस्ट ट्वेंटी डॉलर्स को देखा और टास्क के रिलेटेड जो है थे जो व्यूज़ थे, जितना उनको कहा गया था उतना उन्होंने उसके बारे में बयान कर दिया। आगे है फैक्टर अफेक्टिंग डिसोनेंस। डिसोनेंस के बारे में आपको मैंने पहले बताया, एक्शन और कॉन्फ्लिक्ट होता है थिंकिंग और एक्शन के दरमियान। पहला है जस्टिफिकेशन। एक काम आपको दिया गया जो कि बिल्कुल फजूल था, लेकिन अब आपने किया है तो ज़ाहिर ये ज़ाहिर नहीं करना कि ये काम फजूल था, और ना चाहते हुए भी इस टास्क की अहमियत को आप बयान करने की कोशिश करते हैं। फ्रीडम ऑफ चॉइस, अगर आपने अपनी मर्ज़ी से टास्क चूज़ किया तो किसी किस्म की भी डिसोनेंस पैदा नहीं होगी। मतलब आपने अपनी मर्ज़ी से टास्क किया है ना चूज़, बेशक फजूल था लेकिन आप अपनी मर्ज़ी से, अपनी विलिंग से वो काम कर रहे हैं। इन्वेस्टमेंट, अगर किसी नेगेटिव चीज़ पर भी आपने इन्वेस्ट किया है तो भी आप इसको सपोर्ट करेंगे क्योंकि इस पर आपने पैसे खर्च किए हैं। मसलन आप किसी पॉलिटिकल पार्टी को जो कि गलत काम भी कर रही है ना, आप उसको सपोर्ट सिर्फ इसलिए करेंगे क्योंकि आपने उस पर पैसा खर्च किया है। आगे है cognitive dissonance and personation, persuasion, sorry. Cognitive dissonance है change in attitude due to internal factor, और परसुएशन है change in attitude due to external factors. यानी किसी इंसान को आमादा करना, कोई ऐसा काम करने पर मजबूर करना जो वो नहीं करना चाहता, यानी कि उसके एटीट्यूड को तब्दील करना। जिस तरह आप लोगों के सामने एड्स चलाए जाते हैं मुख्तलिफ चीज़ों के, एडवर्टाइजमेंट की जाती है प्रोडक्ट्स की जो कि आप लेना नहीं चाहते, जिनकी आपको ज़रूरत नहीं होती, लेकिन आमतौर पर आप एड्स देखते हैं तो उन चीज़ों को वो चीज़ें आपको पसंद आ जाती हैं और आप लोग उनको ख़रीद लेते हैं। Factors that influence the persuasiveness of a message, इसके अंदर पहला है सोर्स, हु इज़ कम्युनिकेटिंग। ये तीनों चीज़ें हैं, मैसेज, कंटेंट और तीसरा है ऑडियंस। ये तीनों में क्या चीज़ बयान कर रहा है? सोर्स के अंदर कह रहा है कि अगर टूथपेस्ट का एक ऐड है और इसको डॉक्टर आकर इसकी तारीफ़ करे, एक डेंटिस्ट आता है और उसकी तारीफ़ कर रहा है, तो ये क्रेडिबल सोर्स है, यानी कि हम लोग कहेंगे हाँ भाई टूथपेस्ट और उसकी तारीफ़ जो है इसके बारे में एक डेंटिस्ट बयान कर रहा है तो ये ठीक ही होगा। आगे दूसरा मैसेज वेरिएबल है, व्हाट इज़ द कंटेंट, मतलब रिलेटेड बातें करना, चीज़ के इर्द गिर्द की बातों में टाइम वेस्ट ना करना। ऑडियंस कौन सा मैसेज किन लोगों के सामने बयान करना है ये इसके अंदर बयान करा कि who to whom the message is delivered, किस किस्म का मैसेज किस तरह के लोगों के, अगर मसलन किसी खाद के बारे में है तो इसका ज़्यादातर किसानों से ताल्लुक़ है, तो किसानों के बारे में, किसानों के साथ बात करना, किसानों के एरिया में इस एरिया के अंदर इस, इसका ऐड ज़्यादा चलाना, एडवर्टाइजमेंट करना। Source factors, who is communicating, source credibility वही बात कर रहा है, क्रेडिबिलिटी यानी कि किस हद तक जो है वो चीज़ क्रेडिबल है, किस हद तक चीज़ को ठीक तसव्वुर किया जा सकता है, किस हद तक उसे सही माना जा सकता है।
एक्सपर्टीज़, कौन बयान कर रहा है सोर्स को आकर, कौन बात कर रहा है उसके बारे में कि ये चीज़ है। जिस तरह टूथपेस्ट में डेंटिस्ट आके उसकी तारीफ कर रहा है तो ये एक्सपर्टीज़, इस, इसका मतलब है कि एक्सपर्टीज़ इसको बयान कर रही है। ट्रस्टवर्थीनेस है, लोगों का बिलीव, लोगों का यकीन इस बात पर ज़्यादा होगा कि अगर डेंटिस्ट आके उसको बयान करेगा। सोर्स अट्रैक्टिवनेस है, चीज़ जो है आपके सामने आ रही है उसको इतने प्यारे अंदाज में बयान किया जाता है या उस चीज़ की तस्वीरें या उसकी वीडियो इतने प्यारे अंदाज में दिखाई जाती है कि लोग उसको अट्रैक्टिवनेस होती है, लोग इस चीज़ के अंदर लोग अट्रैक्ट होते हैं। अगर किसी क्रीम का ऐड होता है तो वो एक खूबसूरत सी मॉडल उसके अंदर दिखाई जाती है जिसकी वजह से वो अट्रैक्टिवनेस पैदा होती है और लोग उस चीज़ को ख़रीदने पर मजबूर हो जाते हैं। फिजिकल अपीयरेंस भी यही चीज़ है, likeability, similarity. Source factor credibility, यहाँ पे वही सेम बात कर रहा है, एक्सपर्टीज़ और ट्रस्ट वर्थीनेस की बात कर रहा है कि लोगों को एक डेंटिस्ट आके सेम बात व्यूअर्स यहाँ पे बार बार रिपीट कर रहा है। मेन चीज़ है यहाँ पे कंसेप्ट समझने वाली। स्लीपर इफेक्ट आप लोगों को बता दूं क्या है। अगर किसी चीज़ की क्रेडिबिलिटी ज़ीरो हो तो वो चीज़ आमतौर पर लोग उस चीज़ को नोटिस ही नहीं करते या फिर थोड़ी देर बाद सुनने के बाद उस चीज़ को भूल जाते हैं, इसको स्लीपर इफेक्ट कहते हैं। हॉफलैंड और वेज ने स्टडी की थी, इन्होंने एक ऑथर के आर्टिकल के बारे में क्रेडिबिलिटी का टेस्ट किया। अगर उन्होंने कहा सोर्स ऑफ क्रेडिबिलिटी जो है हाई होगी तो परसुएसिवनेस भी, परसुएसिवनेस भी हाई होगी। परसुएसिवनेस क्या है? लोगों का किसी काम करने पर आमादा करना लोगों को, ठीक है, लोग मतलब कि ज़्यादा आमादा होंगे उस चीज़ पर। अगर क्रेडिबिलिटी जो है वो कम होगी, लो होगी, तो लोग भी उस चीज़ को आमादा कम होंगे, उस चीज़ की तरफ वो काम कम करेंगे। लेकिन अगर क्रेडिबिलिटी ज़ीरो होगी तो यहाँ पे स्लीपिंग इफेक्ट आ जाएगा, यानी लोग उसको या तो नोटिस ही नहीं करेंगे, अगर लोग नोटिस भी करेंगे तो वो ज़्यादा देर तक उसको याद नहीं रख पाएंगे। एक्सप्लेनेशन ऑफ स्लीपर इफेक्ट, यहाँ पे कह रहा है कि अगर क्रेडिबिलिटी ज़ीरो हो तो इस चीज़ की बहुत, इस चीज़ को लोग बहुत जल्दी भूल जाएंगे। वही बात दोबारा रिपीट कर रहा है क्योंकि इस पर बिल्कुल भी वो यकीन नहीं करेंगे, इसे स्लीपर इफेक्ट कहते हैं। मैंने आपको पहले ये बता दिया था। आमतौर पर लोग एक न्यूज़ को याद तो रखते हैं लेकिन इसके सोर्स को, यानी वो न्यूज़ जहाँ कहाँ से आई होती है उसको भूल जाते हैं, क्योंकि सोर्स जो इंटरेस्टिंग नहीं होता इसलिए उसको भूल जाते हैं। इसकी क्रेडिबिलिटी की नहीं होती, लेकिन जो न्यूज़ होती है वो इंटरेस्टिंग भी होती है, उसकी क्रेडिबिलिटी भी होती है, उसको इसलिए लोग ज़्यादा देर तक याद रखते हैं। व्यूअर्स, ये था आपका PSY 403 का लेसन 23। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ आ गई होगी। जल्दी मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेसन में। टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।